आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे IEX स्टॉक के बारे में। बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल स्टॉक ये रहा है। इस समय काफ़ी शॉर्ट वीडियो में समझेंगे कि आखिर इसके क्या फ्यूचर होने वाले हैं। ऑलरेडी 160 200 के बायर हैं, तो क्या करेंगे इस समय, बाइंग करें, होल्ड करें या फिर क्या फ्यूचर दिख रहे हैं। एपिसोड को आगे बढ़ाने से पहले I hope कि आपने चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों में शेयर कर दिया। डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर ले, जिससे कि आपको एक्टिव ट्रेडिंग कम्युनिटी और लर्निंग ग्रुप से जोड़ दिया जाएगा और प्रीमियम TELEGRAM बिल्कुल फ्री है, उसको ज्वाइन कर लेंगे। इस समय खबर क्या आई, इस कंपनी के मोनोपोली यानी मोट को जो है ख़त्म कर दिया जाएगा। गवर्नमेंट एक एंटिटी बनाएगी और पावर ट्रेडिंग एक्सचेंज के लिए म्यूचुअल और भी छोटे छोटे प्लेयरों को पार्टिसिपेट करने के लिए गवर्नमेंट ने ये किया है। मैं आपको बताऊं, इससे पहले जो है इंडिया मार्ट पर भी ऐसा बात आया और भी बहुत टाइम ऐसे हुए कि इस प्रकार के न्यूज़ आए। लेकिन मोनोपोली कंपनी में जब सेकंड या थर्ड प्लेयर या ऐसे उसके मोनोपोली को ख़त्म करने की बात की जाती है तो वहाँ बहुत सारे लोग पैनिक करते हैं। उसका कारण क्या होता है कि इस स्टॉक में हेवली वॉल्यूम और ट्रेंड डाउन ट्रेंड होते हुए दिखता है। इसी कंपनी के एमडी ने क्या कहा, वो तो बिल्कुल खुश नहीं होंगे, क्योंकि मान लीजिए कि आपका पान का दुकान हो और पुलिस आकर के बोले कि इसको तोड़ दो, तुमको दूसरे जगह बना दे बना के दे देंगे जहां आपका सेलिंग सेलिंग जो है करीब दो लाख महीना हो रहा हो, तो आप तो बिल्कुल खुश नहीं होंगे। तो इसी को लेकर के हमने देखा गोयल जी के कुछ बयानात भी आते हुए दिखे, लेकिन इसके साथ लगभग तीन से चार साल इस इम्प्लीमेंटेशन में भी लग जाएगा। और चूंकि हमने क्या कहा कि ये जो देश है वो ग्रोइंग नेशन है, तो डिमांड जो पावर का है वो कंटिन्यूस बढ़ता जाएगा। पहले मार्केट शेयर 96% था IEX के पास, अभी लगभग 80-85% है। मान लीजिए कि इन वर्स्ट सिनेरियो इसका जो है 40% रह जाता है, उसके बाद भी जो लीडर है वो IEX ही रहेगा। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, थोड़ा इसको भी समझेंगे। बीएसई एनएसई दोनों एक्सचेंज है। अब आप बताइए कि कितने लोग हैं जो अभी भी बीएसई से बाइंग सेलिंग करते हैं। इस वॉल्यूम ही नहीं है, लगभग देखेंगे तो मोर देन 90% लोग एनएसई को चूज कर रहे हैं। बीएसई ने मिड कैप, क्या बीएसई पुरानी है एनएसई से? क्या बीएसई ऑप्शन ट्रेडिंग नहीं इंट्रोड्यूस कर सकता है क्या? ये इट्स ऑल अबाउट, आप ये देखेंगे कि सर्विस क्या स्मूथ है और लोगों के क्या प्रेफरेंसेस हैं। तो वही मैंने कल के एपिसोड में कहा था कि IEX जो है फर्स्ट प्रायोरिटी रहेगा। इस समय जो प्राइस डिस्कवरी या फिर आप देखेंगे बिडिंग के प्रोसेस को गवर्नमेंट टेक ओवर करेगी, इसको लेकर के थोड़ा पैनिक हुआ जा रहा है। तो कितना पैनिक होना चाहिए? क्या ये स्टॉक यहाँ से जीरो हो जाएगा? क्या ऑलरेडी 200 के प्राइस के बायर हैं उनको क्या करना चाहिए? ये सभी लोग डर रहे हैं। यहाँ देखेंगे हाईएस्ट वॉल्यूम के साथ जो है स्टॉक को पुश डाउन करा गया है, लेकिन जैसा कि हमने कहा कि यहाँ डिलीवरी भी थोड़ा पैनिक है। पहले गिरावट पर तो डिलीवरी ठीक थी, लेकिन दूसरे पे लोग डरे हैं। मैंने क्या कहा कि मान लीजिए कि यहाँ से ये स्टॉक के जो मार्केट शेयर हैं वो 85% से 40% हो जाएंगे। अरे भाई मार्केट शेयर भी तो बढ़ेगा, मार्केट शेयर या कंजम्पशन ऑफ पावर जो है वो यहीं सेचुरेटेड थोड़ी हो जाएगी। ये मार्केट इमर्जिंग मार्केट है। जो यहाँ से रिटर्न मिलने थे मान लीजिए 400 500 परसेंट का, वो नहीं मिलेगा, मल्टी बैगर नहीं मिलेगा, लेकिन जो 10-15 परसेंट के सी ए जी आर हैं वो तो होते दिखेंगे। अर्लियर हमने क्या देखा था, महज 2-3 साल में स्टॉक के जो रिटर्न थे वो 350 परसेंट थे। यहाँ पे स्टॉक्स में जो एफ आई थे उन्होंने अपने पोजीशन को रिड्यूस करा, पैनिक हुई और यहाँ से फिर डाउन ट्रेंड दिखा। और अगर इस पैटर्न को देखें तो कंप्लीट पैटर्न जो है राउंडिंग पैटर्न बनते हुए दिख रहा है और इजीली 300 प्लस तक के टारगेट दिख सकते हैं। जो ऑलरेडी बायर है वो बिल्कुल आ, ये घबराए नहीं, लेकिन मैं ये कहूँगा कि फ्रेश बाइंग करने से बचे, ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो बने रहें। 162 के लेवल के ब्रेकआउट को होने दें, क्योंकि इसके बाद ट्रेंड रिवर्सल बड़ा स्ट्रांगली दिखेगा। जब तक 162 को ब्रेकआउट नहीं कर रहा है तब तक कंसोलिडेट फॉर्म में हो सकता है। 84 और 95 के बीच की बाइंग मिले तो इस जोन पे तैयार रहें और भी खरीदने के लिए। मैं मानता हूं कि पिछले दो साल से स्टॉक डाउन ट्रेंड में है और यहां से दो साल लग जाए, तीन साल लग जाए, लेकिन 300 प्लस तक के इजीली लेवल्स दिखेंगे। बिल्कुल पैनिक नहीं करें। शॉर्ट टर्म ट्रेडर को इस समय बचना चाहिए, ना कि लॉन्ग टर्म निवेशक को। बिल्कुल पैनिक सेलिंग से बचें।